नमस्कार भाईयों बहनों दोस्तों साथियों आप सभी का एक वार फिर से हमारे आपके अपने यूट्यूब चैनल नोटिसेंस वालेपी में हार्दिक स्वागत है दोस्तों आज आप मेरे हाथ में एक पैकट देख रहे होंगे यह मैंने इमेजन से मंगाया इसमें है गिटार स्ट्रिंग्स यह इफोर्ज इस्ट्रिंग्स है उसका सेट मेंने मंगाया है तो यह पड़ा है मुझे 120 रुपे में 12 और करेंट रेट इसका 124 रुपे में 12 मिल रही है यहांने कि सारी इस ट्रिंग के सेटे हैं अभी देखते हैं एक उन्बॉक्स करके कि ये कैसा आया है है आई इसको अन्बॉक्स करता है कि अधर खराब निकलती है तो वापिस कराना पड़ेगा इसलिए इसलिए मैं फोल रहा हूं आप देख सकते हैं इस तरह से ये करोना की स्ट्रिंग से हैं ठीक थाग ब्रैंड है यहां पर करोना काफे पॉपुलर है अब आप देख सकते हैं कि यह आय थे एक दो तीन चार पा बारा स्ट्रिंग से हें एक तो तीन चार पाँक से बारा होंगी अट नौ दाय होगी एक दो तीन चार पाँक। यह बारा पूरी हैं दोस्तों इस तो देख सकता है कि क्वाटिटी पूरी हैं यानि कि 12-12 के मैंने पाथ सेट नंगा थे हग सेट के अंदर फॉरिस्टिंग जो थी बारा थी फाथ सट एक शीज पूरी है पूरी है इस दिखाना चाहंगो पालेटी वाई यह करोना ने पहुंचाया है पालेटी के साथ से कैसी है किस तरह से इंस्टाल करते हैं तो दोस्तो सबसे पहले मैंने नहीं इसको अनुआइड किया यानि कि खोला इसको बहुत तरीके से खोलना चाहिए नहीं तो लपेटे से उलच करके यह इसको तूट भी सकती है आप पहले देखे कितर की तरफ भी घूमी में कितर की तरफ मुडी में इसको ठोड़ा सब डिली हो जाते है तो इससे करके आपने यह पूरा इस्ट्रिंग खुल गई अब सबसे पहले इसका लेंद्ध देखते हैं हमारे जंबो गिटार के लगवग है इसके लायक फीट है यानि कि इस्ट्रिंग की लेंद्ध बिल्कुल इस जंबो गिटार के लायक फीट है जूरेश की गिटार के लायक तो मिडिल यह मीडियम साइज या बेगली साइज गिटार के आई जाएगा तो दोस्तों लगाने की प्रोसेस में सबसे पहले आपको यहां से निकालना चाह है हुकि अगले से सब्सक्राइए तहरे मैं अब यहां अब आप इस छेध में चाहे इधर से लगा आःए अब अपने यहीं लगा है तो यह करना पड़ता है नहीं तो बार बार यह तार धीली होती रहती है अंत्यून गितार होता रहता है तो मैं थोड़ा सा निकाल चुका हूँ तो दोस्तों आप जैसा आप देख रहे हैं आरपार निकल चुका है अब इसके बाद मैं क्या करूंगा मैं देखूंगा तारों के लपेटे किदर हैं इन तीन E, B, G तारों के लपेटे U में आएंगे और इन D, A, E के लपेटे इधर को आएंगे यानि ये दोनों अंदर को ये इधर की तरफ अंदर को है ये लपेटे इसर की तरफ अंदर को है कि लेको सही जतन करके लपेटा ले रहा हूं पर आपको ध्यान रखना है कि सासत मूड़े मतलब लपेटे के सासत घूमता रहे हैं अगर नहीं घूमेगा तो टार इस तरह से मूड़ जाएंगी फोल्ड पढ़ जाएंगी जैसा भी पढ़ रहा है तो इसको सासत घूमते देन है कि अभी मैं इसको सासत घूमने दे रहा हूं इसको तब तक अपने लपेटा देना है जब तक यह इसकी लेंद के ब्राबर में हो जाए यहां पर इस तरह से अंदर से घूमारों में तार को इस तरह से साथ आखला पेटा होना चाहिए यह लगबल इसके बराबर हो चुका है आपको यहां दिख रहा होगा यह यहां पर अब जो मैंने पहले निकाला था वह मैं इस पर लगा दूँगा अभी आपको फटावा पॉर्शन आपको फटावा पॉर्शन के अंदर से तार जानी चाहिए इस तरह से करके आप देखेंगे यह मैंने यहां पर लगाया इसका यह पर्ट को इसके सीधाई में रख करके है ऊंट अब तर आपने यह भी देखना वहां से तार बिल्कुल जा रही एक हैं यहां पर लाकर कर और है प्रेशặt कर दो हैं कि निदर जा रहो हो गया पिल्कुल तारिष की सिधाई में अंदर जा चुकी है यह मैंने थोड़ा टाइट कर दिया है अब दोस्तों यहां पर से भी इसके अंदर सी आप फटावा कटावा कोर्सन नहीं है आप अब देखते हैं तुनर अन करते हैं और यह होता हमारे ए-4 पर है आई हुप सब सब्सक्राइब कर देखते हैं जब आप नहीं तार लगा थे पुड़ा बहुता रहा है तर बार बाद कि अपने सई लपेटे में आता हो हुआ है कि आगे लिगे ने पर दीला होता रहेगा है तो आपना सेब ले रही है इसलिज तरह क्या वाज आ रही है कि यह मरी नहीं तार जो हमने लगाई है भी बिल्कुट ठीक आ रही है हमारा किटार ट्यून हो चुका है और हमने जब भी तार लगाए थे विए फोर देख सकते हैं आप बिल्कुल ठीक इसमें आवाज आ रही है तुमारी तार पूटी भी नहीं है यह मारी इस्टिंग हमने इस तरह से इंस्टॉल कर दिया है तो दोस्तों आप देख सकते हैं मैंने किस तरह से इस्टार लगाई थी किस तरह से क्वालिटी आई है अच्छी क्वालिटी आई है मैं सब्सक्राइब रही है आपने देखा भी हमने इस्टिंग किस तरह से हमें मिली है और किस तरह से हमने लगाई लगाना भी आपको सिखाया तो आप दोस्तों ये गिटार की करोना की स्टिंग्स ले सकते हैं और यदि आपको मेरे इस वीडियो को देखे थोड़े भी हल्क मिले तो आप इस वीडियो को लाइक से रहे हैं और सबस्क्राइब जूरू झाल